हेलो दोस्तों, अगर आप भी UP BOARD के स्टूडेंट हो और कक्षा 10 और कक्षा 12 में हो तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। आज मैं आपको हिंदी के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके एग्जाम में 100% पूछे ही पूछे जाने हैं। जब मैं कक्षा 12 में था तो यही क्वेश्चन पढ़ के गया था और लगभग सारे के सारे क्वेश्चन आए थे। तो आप लोग भी, आप लोग भी इन क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखें और इन्हें अच्छे से समझें, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और हर क्वेश्चन पेपर में एक ना एक क्वेश्चन जरूर फंस जाएगा दोस्तों। तो आपके भी क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन आ सकते हैं। और आपको बता दूं, ये क्वेश्चन लगभग हर साल पूछे भी जाते हैं, आप कोई भी सेट उठा के देख लेंगे, ये क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि वो लोग भी अच्छे से पढ़ाई कर सके और अभी आपके पास टाइम कम है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना उपन्यास नहीं है। दोस्तों बहुत सारी रचनाएं आपको दी रहेंगी जिसमें से पूछा जाएगा कौन सी नहीं है। तो इसमें अशोक का फूल दोस्तों परीक्षा गुरु भी उपन्यास है, तितली भी उपन्यास है और गबन भी। गबन तो मुंशी प्रेमचंद का उपन्यास है, काफ़ी ज़्यादा फेमस है और ये पूछा भी जाता है। अब अगली अगला क्वेश्चन है कि सुनीता विधा की दृष्टि से रचना है तो वो एक उपन्यास है। अगला क्वेश्चन त्यागपत्र विधा की दृष्टि से रचना है तो वो उपन्यास है। हरिशंकर परसाई की कृति है तट की खोज। बलच नमा उपन्यास है तो वो नागार्जुन का। गुनाहों का देवता, दोस्तों गुनाहों का देवता इंपॉर्टेंट नहीं बल्कि ये हर साल कक्षा 10 और 12 दोनों में पूछी जाती है। तो ये क्वेश्चन तो आप लोग बिल्कुल याद कर लें। तो गुनाहों का देवता जो रचना है वो धर्मवीर भारती की है। अब अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना उपन्यास है। गोदान, गोदान दोस्तों मुंशी प्रेमचंद की रचना है। कामायनी तो दोस्तों जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य साकेत दोस्तों और स्कंदगुप्त जयशंकर प्रसाद का नाटक है, आप सबको तो पता ही है। तो गोदान। उसके बाद अनामदास का पोथा, ये दोस्तों रचना काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे जरूर याद कर लें। क्वेश्चन है क्या अनामदास का पोथा के रचनाकार हैं तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। अब अगली अगला क्वेश्चन है चार चंद्र लेख की विधा है तो वो है उपन्यास। चंद्रकांता संतत रचना है तो भारतेंदु युग की है और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है तो अनामदास का पोथा। दोस्तों ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और जब मैंने पेपर दिया था, एग्जाम दिया था, तब ये क्वेश्चन पूछा भी गया था, तो आप लोग इस क्वेश्चन को जरूर नोट कर लें। अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद का है तो गोदान। दोस्तों गोदान प्रेमचंद का उपन्यास है। अब अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं कि आधुनिक युग की महिला उपन्यास लेखिका है तो वो है मन्नू भंडारी। अगला क्वेश्चन है प्रेमचंद का उपन्यास नहीं है तो त्यागपत्र, रंगभूमि, निर्मला और गोदान ये प्रेमचंद के उपन्यास हैं दोस्तों, आप लोग जरूर इन्हें याद कर लें। अगला क्वेश्चन है कि बाण भट्ट की आत्मकथा किस विधा की रचना है तो वो है दोस्तों उपन्यास। ये दोस्तों रचना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। अब अगला क्वेश्चन दोस्तों हम लेते हैं कि गोदान के उपन्यास, गोदान के उपन्यास मुंशी प्रेमचंद। मैं आपको बता दूं कि मुंशी प्रेमचंद पर एक ना एक क्वेश्चन तो आपके क्वेश्चन पेपर में मिल ही जाएगा, तो मुंशी प्रेमचंद पे जरूर आप लोग पढ़ के जाना, इन्हें अच्छे से पढ़ लेना, आपके एग्जाम में जरूर एक ना एक क्वेश्चन आएगा। तितली, तितली दोस्तों जयशंकर प्रसाद की रचना है। अगला है गिरती दीवारें के रचनाकार हैं तो वह है उपेंद्र नाथ अश्क। अगला है भागवती उपन्यास के लेखक हैं तो श्रद्धाराम फुलौरी। मुंशी प्रेमचंद की कृति है तो वह है सेवा सदन। राग दरबारी की, की रचना विधा है तो वह है इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन लेते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है तो वो बाण भट्ट की आत्मकथा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों पपीतों के देश में किस साहित्यकार की रचना है तो वो है रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना तो पपीतों के देश में।
नदी के दीप किस विधा की रचना है? तो वो है उपन्यास। दोस्तों अब अगला क्वेश्चन है कि शेखरा एक जीवनी। दोस्तों ये क्वेश्चन कक्षा दस और बारह दोनों में दोस्तों पूछा जाता है, तो आप लोग इसे जरूर नोट कर लें। शेखरा एक जीवनी के लेखक हैं वो हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो आप लोग इस क्वेश्चन को जरूर याद करके रख लें क्योंकि ये कक्षा दस और बारह दोनों में पूछा जा सकता है। अब अगला दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपके एग्जाम में हर साल लगभग पूछा ही जाता है, आप कोई भी सेट उठा के देख लें। क्वेश्चन है कि हिंदी की प्रथम कहानी है तो वो है इंदुमती। दोस्तों इंदुमती एक प्रथम कहानी है, यहाँ पर लिखा भी हुआ इंदुमती है तो वो है एक प्रथम कहानी। उसके बाद दोस्तों हिंदी पूछा है कि हिंदी के प्रथम कहानीकार हैं तो वो है किशोरी लाल गोस्वामी। इंदुमती दोस्तों किशोरी लाल गोस्वामी की ही रचना है। अगला दोस्तों क्वेश्चन हम इंपॉर्टेंट ही लेंगे, कहानी उसने कहा था किसने लिखी? दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रचना है और ये आपके एग्जाम में पूछी भी जा सकती है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी की दोस्तों रचना है, आप लोग याद कर लें। अब अगला क्वेश्चन है दोस्तों जो कि इंपॉर्टेंट होंगे वही हम लेने वाले हैं। पूस की रात कृति के रचनाकार हैं तो मुंशी प्रेमचंद। दोस्तों पूस की रात एक कहानी विधा की रचना है तो आप लोग ये भी नोट कर लें। पूस की रात एक कहानी है और ये मुंशी प्रेमचंद की रचना है। अब अगला दोस्तों क्वेश्चन हम लेते हैं बहादुर, बहादुर नामक कहानी। दोस्तों यहाँ पर बहादुर नामक कहानी के कहानीकार हैं तो वो अमरकांत। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप लोग जरूर याद कर लें। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कानों में कंगना किस विधा की रचना है तो वो कहानी है, आप लोग जरूर याद कर लें। अब अगला क्वेश्चन हम लेते हैं पर्दा। दोस्तों ये क्वेश्चन हम लेते हैं कि पर्दा कहानी के लेखक हैं तो वो है यशपाल। काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप लोग देख सकते हो कि कितनी बार पूछी गई है। जब मैंने पेपर दिया था तो मेरे क्लास टीचर ने भी बोला था ये कहानी आप लोग जरूर याद कर लिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। उसके बाद दुलाई वाला, दुलाई वाली, दुलाई वाली किस विधा की रचना है तो वो एक कहानी, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब अगला क्वेश्चन हम दोस्तों लेते हैं। मैं आपको बता दूं जो क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। अब अगला क्वेश्चन है कि ग्यारह वर्ष का समय के रचनाकार हैं तो वो रामचंद्र शुक्ल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आपने कक्षा दस में भी पढ़ा है और बारह में भी आपको ये क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा। तो ग्यारह वर्ष का समय ये एक कहानी रचना है, आप लोग याद कर लें और ये लगभग कक्षा दस में पूछा ही जाता है। अगर आप कक्षा दस का एग्जाम दे रहे हैं तो आप लोग जरूर याद कर लें और कक्षा बारह में भी ये पूछा जा सकता है। अब हम कुछ निबंध पे क्वेश्चन करने वाले हैं। तो है क्वेश्चन है कि निबंध साहित्य का प्रारंभ किस युग में हुआ था? तो भारतेंदु युग में दोस्तों निबंध का प्रारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि संस्कृत के चार अध्याय के लेखक हैं तो वो रामधारी सिंह दिनकर की दोस्तों रचना है। तो जो जितने सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं हम उन्हीं को दोस्तों पढ़ने वाले हैं, तो आप लोग उन्हीं पे फोकस करिए क्योंकि अभी कम टाइम है और तैयारी ज़्यादा करनी है। अगला क्वेश्चन कि चिंतामणि की गद्य विधा है। दोस्तों चिंतामणि आप सबको पता है कि चिंतामणि और विचार विधि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है। ये क्वेश्चन तो आप लोग बिल्कुल आपको पता ही होना चाहिए, आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाना है। मैं आप कक्षा दस में है तो बिल्कुल आप समझ लो कि ये रचना जरूर पूछी जाएगी और कक्षा बारह में भी पूछी जाती है। तो चिंतामणि की जो विधा है वो निबंध है। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सा निबंध संग्रह अज्ञेय का है? तो आत्मनेपद। दोस्तों आत्मनेपद। उसके बाद अगला क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि हर बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है, आप कोई भी ईयर का क्वेश्चन पेपर ले लीजिए। क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों कि अशोक के फूल, अशोक के फूल रचना की विधा है, तो ये एक नाटक है, आप लोग जरूर याद कर लें। अशोक के फूल ये रचना हाई स्कूल और ट्वेल्थ दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है और ये हर साल आपको पूछी जाती है।
अब हम अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हरिशंकर परसाई का निबंध है तो वो है पगडंडियों का जमाना। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है, आप लोग जरूर याद कर लें इसे। तो यहाँ पर हम अगला क्वेश्चन दोस्तों, जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हीं को दोस्तों करने वाले हैं। अब अगला क्वेश्चन कहता है कि आलोक के पर्व के रचयिता कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर तो लगा हुआ नहीं, वैसे हजारी प्रसाद द्विवेदी दोस्तों इस रचना के रचयिता हैं। उसके बाद कन्यादान, दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, कन्यादान जो निबंध है वो सरदार पूर्ण सिंह का है। युग प्रवर्तक निबंध लेखक निबंधकार हैं तो वो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। उसके बाद दोस्तों हम अगला क्वेश्चन लेते हैं जो कि इंपॉर्टेंट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि पवित्रता निबंध के लेखक हैं तो वो सरदार पूर्ण सिंह हैं। पृथ्वीपुत्र, दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है। पृथ्वीपुत्र ये कक्षा दस और बारह दोनों में पूछी जाती है। तो पृथ्वीपुत्र डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का निबंध संग्रह है। उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना है चिंतामणि। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की चिंतामणि और विचार विधि, आप लोग जरूर इसे पढ़ के जाना और ये आपके एग्जाम में लगभग पूछा ही पूछा जाएगा। उसके बाद महावीर प्रसाद द्विवेदी का जीवन काल है तो अठारह सौ चौंसठ से उन्नीस सौ अड़तीस तक है दोस्तों। अब अगला क्वेश्चन है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित चिंतामणि भाग एक निबंध संग्रह प्रथम चार प्रथम बार किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो विचार विधि। आप लोगों ने तो पढ़ा ही होगा चिंतामणि और विचार विधि, तो ये चीज़ भी आप लोग याद कर लेना। और अगला क्वेश्चन है कि मजदूरी और प्रेम गद्य किस विधा की रचना है? तो वो है निबंध। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप लोग अगर ये पीडीएफ में चाहिए दोस्तों और क्वेश्चन चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, हम वहाँ पर आपको बहुत सारे नोट्स दे देंगे जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। और मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन मैं खुद पढ़ के गया था और इन्हीं क्वेश्चन में से सारे के सारे आए थे मेरे क्वेश्चन पेपर में, तो आप लोग इन क्वेश्चन पे फोकस जरूर करें, आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। और मैं जिन क्वेश्चन को इंडिकेट इंडिकेट कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट हैं तो वो इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग जरूर उन क्वेश्चन को नोट कर लें, आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों कि कुटज के रचयिता कौन है? कुटज क्वेश्चन है कि कुटज के रचयिता कौन है, तो वो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है गेहूं और गुलाब के लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी। गेहूं और गुलाब ये रचना महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि ये हर साल दोस्तों रचना पूछी जाती है, चाहे वो कक्षा दस हो चाहे वो बारह हो। तो गेहूं और गुलाब रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है, आप लोग जरूर इसे याद कर लें। त्रिवेणी किस विधा की रचना है? तो वो एक निबंध है। अब अगला क्वेश्चन हम लेते हैं जो कि महत्वपूर्ण होना चाहिए दोस्तों, तभी हम उस क्वेश्चन को लेंगे। अगला क्वेश्चन है कि भारत भारत वर्षोन्नत कैसे हो सकती है, हिंदी गद्य की रचना है तो वो है निबंध, आप सबको पता होना चाहिए ये निबंध रचना है। उसके बाद सच्ची वीरता निबंध के लेखक हैं तो वो है सरदार पूर्ण सिंह। उसके बाद सरदार पूर्ण सिंह द्वारा लिखित निबंध है तो वो कालिदास की निरंकुशता। उसके बाद निराला की साहित्य साधना के लेखक हैं तो वो रामविलास शर्मा है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट नहीं है बल्कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में हर साल रिपीट होते हैं। तो आप लोग जरूर अगर चाहते हो कि आपके जो दस नंबर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं तो आप लोग इन्हें अच्छे से जरूर फॉलो करें। और इसकी पीडीएफ दोस्तों अगर आपको चाहिए तो आप लोग बोलना, तो मैं इंस्टाग्राम पे आपको इसकी पूरी पीडीएफ दे दूंगा, या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर भी हम इसकी पीडीएफ शेयर कर देंगे ताकि आप लोग जरूर इसे और भी ज़्यादा पढ़ सकें। अगला है दोस्तों कि रामविलास शर्मा किस रूप में प्रसिद्ध है, तो वो एक आलोचक के रूप में प्रसिद्ध हैं। उसके बाद दोस्तों हम अगला क्वेश्चन लेते हैं जो कि महत्वपूर्ण होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है कि कालिदास कालिदास और उनकी कविता किस विधा की रचना है? तो वो एक आलोचना है दोस्तों। तो आलोचनाओं पर भी एक क्वेश्चन बन सकता है, तो आप लोग आलोचना से संबंधित क्वेश्चन जरूर पढ़ के जाएं। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है कि क्या भूलूं क्या याद करूं, किसकी आत्मकथा है? तो हरिवंश राय बच्चन की। मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये रचना हर साल कक्षा दस और बारह में रिपीट होती है, तो आप लोग ये रचना जरूर पढ़ लें दोस्तों, और किसी न किसी क्वेश्चन पेपर में जरूर मिल जाएगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अपनी खबर किस विधा की रचना है? तो वो एक आत्मकथा है। तो आत्मकथा पर भी दोस्तों आप लोग जरूर क्वेश्चन पढ़ के जाएं, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं, आवारा मसीहा, ये महत्वपूर्ण नहीं है बल्कि आप इसे घोल के पी जाइए। ये रचना आपके एग्जाम में पूछी ही पूछी जानी है, चाहे वो कक्षा दस हो चाहे वो बारह हो। ये रचना हर साल पूछी जाती है और आपके भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो ये विष्णु प्रभाकर की जीवनी है दोस्तों आवारा मसीहा, तो आप लोग जरूर इसे पढ़ के जाएं। आप लोग देख सकते हो कितनी बार ये पूछी गई है। अब अब अगला क्वेश्चन हम दोस्तों लेते हैं। तो हमें लग रहा है सारे क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं दोस्तों। तो आपको अगर ऐसी पीडीएफ और ज़्यादा चाहिए, ऐसे क्वेश्चन चाहिए तो आप कमेंट जरूर करें, हम आपको बिल्कुल फ्री में पीडीएफ के रूप में आपको प्रोवाइड करेंगे और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ पाओगे। हमारे पास हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चन है दोस्तों। हमने जब पेपर दिया था तो हमने यही क्वेश्चन पढ़े थे और लगभग एग्जाम में हमारे यही क्वेश्चन आए थे। तो आप लोग इन क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लें और नोट कर लें और वीडियो को दोस्तों में जरूर शेयर कर दें ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख सकें और वो लोग भी अच्छे से तैयारी कर सकें। दोस्तों कोई सवाल है कमेंट करिए, जो भी ज़रूरत है आप लोग बताइए, हम आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे। टाइम बहुत ही कम है, जितना भी है आप लोग पढ़ने की कोशिश कीजिए। आपकी ऑनलाइन पढ़ाई हुई है जिस वजह से आपका जो पढ़ाई है सिलेबस है वो कवर नहीं हो पाया, तो आप कम दिनों में ज़्यादा तैयारी करने की कोशिश कीजिए। हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको तैयारी करनी है और कैसे आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है जिससे आपको पूरे पूरे नंबर मिले और आप अच्छा स्कोर कर सकें। तो यही कुछ था वीडियो में, अगले वीडियो का वेट करिए, जल्द से जल्द आएगा। और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये भी आप कमेंट कर दीजिए। तो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।